दोस्तो इस बात में तो कोई शक नहीं है कि साउथ इंडस्ट्री में हर एक अभिनेत्री अपने कैरेक्टर को बड़े ही शिद्दत के साथ परदे पर उतारती है जिसकी वज़े से ना सिर्फ उन अभिनेत्रियों की फिल्में परदे पर काफे जादा सफल हो पाती है बलकि उन अभिनेत्रियों द्वारा निभाया गया किरदार भी काफे जादा यादगार हो जाते हैं जिसकी वज़े से अभिनेत्रियों को कशको द्वारा धेर सारा प्यार तो मिलता ही है साथ ही धेरों सारे अवार्ट से भी नवाजा जाता है लेकिन दोस्तों अगर आप से पूछा जाए कि साउथ इंडस्ट्री की अभिनेत्रियों में से अब तक किस अभिनेत्री को सबसे जादा वाट से नवाजा गया है तो शायद आप भी कन्फ्यूज हो जाएंगे तो चलिए जादा कन्फ्यूज मत होईगे क्योंकि आज हम आपको इसी सवाल का जवाब देने वाले हैं साउथ की सबसे जादा आवाट पाने वाली आथ अभिनेत्रियों से रूबरू कराकर तो चलिए बिना देर किये वीडियो शुरू करते हैं और रूबरू होते हैं उन्ह जिन्होंने यूं तो कई फिल्मों में काम किया है पर इसके बावजू दिने अब तक केवल एक ही अवाड से नवाजा गया है जिन्हें साउथ इंडियन इंटरनेशनल मूवी अवाड में फिल्म ननाकु प्रेम्थों के लिए बैस्ट एक्ट्रेस का अवाड मिल चुका है इस लिस्ट में नमबर सेवन पर शामिल होने वाले अभिनेत्री है अनुपुमा परमेश्वरन जो की यूं तो अभी काफी जादा छोटी है पर इसके बावजू दिन्होंने भी अपनी आक्टिंग से हर किसी को काफी इंप्रेस किया है जिसके चलते महज पान साल के अंदर ही ये दो अवार्ड से अपने नाम कर चुकी है जिसमें एक अवार्ड इनकी फिल्म और आग के लिए मिला है तो वहीं दूसरा फिल्म गुनाधी अवकाते जिन्दगी के लिए नमबर सिक्स पूजा हेगडे इस लिस्ट में एक नाम अभिनेत्री पूजा हेगडे का भी श इस लिए इन्हें बॉलिवुड फिल्मों में भी काम किया है और इसलिए इन्हें बॉलिवुड की फिल्म मोहन जोदरो और साउथ की ओका लेला कोसम जैसे फिल्मों के लिए अब तक चार अवार्ड से नवाजा जा चुका है नमबर फाइव रश्मिका मंदाना नैशनल क् भला कैसे पीछे रह सकती है जिन्होंने अपनी खुबसूरती से तो दर्शकों का प्यार पाया ही है साथ ही इनकी आक्टिंग भी दर्शकों को खूब पसंदाती है और इसी वज़े से ये भी अब तक साथ अवार्ड अपने नाम कर चुकी है जिसमें इनकी सबसे पहली फि काजल अगरवाल बी हमारी सलेस्ट में शामिल है और बात करें काजल अगरवाल ने अब तक कितने अवार्ड अपने नाम किये हैं तो बता दे 14 साल से इंडस्री में अपनी जगा बनाने वाली काजल अगरवाल अब तक 16 अवार्ड अपने नाम कर चुकी है भी जानते ही हैं वहीं बात करें इनके टोटल अवार्ट्स के बारे में तो बता दे तबना भाटिय अभी अब तक 30 अवार्ट्स अपने नाम कर चुकी हैं जिसमें इनके फिल्म 100% लव के लिए तो इन्हें 5 अवार्ड मिले हैं तो वहीं तडाकक और देवी के लिए भी इन् के टोटल अवार्ट्स के बारे में तो आपको बता दे महज 10 साल के अंदर सामन्था ने भी अपनी अदाईगी का जल्वा इस कदर बिखेरा है कि इन्हें अब तक 39 अवार्ड से नवाजा जा चुका है जिसमें फिल्म आ आ के लिए बेस्ट एक्रेस अवार्ड और ये है मा अभिनेत्री अनुष्का शेटी ही है इन्होंने अपने दम पर बिना किसी अभिनेता के एक से बढ़कर एक ब्लॉक बस्टर फिल्में दी हैं वहीं बात करें इनके टोटल अवार्ड के बारे में तो अनुष्का अभी तक 70 नॉमिनेशन और 33 अवार्ड अपने नाम कर चु पूरी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले